Welcome to C A Guru ji classes dot com. आज इस वीडियो में डिस्कशन कर रहे हैं Provident Fund के बारे में। इसके चार टाइप्स आज डिस्कस करेंगे, EPF versus PPF and GPF versus VPF। बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी, इसीलिए आप खुद तो देख ही रहे हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अब Provident Fund है क्या, इसको एक इजी लैंग्वेज में समझने की कोशिश करते हैं। Provident Fund है आपका एक पिगी बैंक। बचपन में अपना गुल्लक तो याद होगा, जिसमें थोड़े-थोड़े से भी पैसे मिलने पर उसमें आप डालकर जमा करते थे और ये आपके दिल के बड़े करीब होता था, किसी को टच भी नहीं करने देते थे, छुपा के रखते थे, क्योंकि इसमें आपकी सेविंग्स होती थी जिन्हें आप फ्यूचर किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते थे। तो ऐसा ही एक गुल्लक आपके लिए बना दिया है गवर्नमेंट ने, जिसे कहा जाता है Provident Fund. Provident Fund का पूरा डिटेल्ड आर्टिकल आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे दिया है। और अगर आप एडवांस लर्निंग में इंटरेस्टेड हैं इन सभी courses में, तो आप आइए C A Guru ji classes dot com पे। यहाँ पे courses और कॉम्बो courses सेक्शन को एक बार ज़रूर चेक करें, विजिट करें C A Guru ji classes dot com. तो आपके साथ डिस्कशन कर रही हूँ मैं EPF versus PPF। बहुत ही इजी लैंग्वेज में समझाऊंगी, इसीलिए आप इस वीडियो को देख रहे हैं, पर लाइक और शेयर भी कर लेना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। EPF, इसकी फुल फॉर्म में ई है employ, employee provident fund. PPF, इसकी फुल फॉर्म में पहला लेटर है पब्लिक, Public Provident Fund, यानी इसके नाम से हमें पता चल गया ये किन के लिए है, एम्प्लॉयज़ के लिए, चाहे वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं या चाहे वो प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉयज़ हैं। और ये पब्लिक के लिए है, यानी चाहे कोई एम्प्लॉय है या नहीं, कोई बिजनेसमैन है, नॉर्मल पर्सन है, कोई भी पर्सन PPF अकाउंट ओपन करा सकता है। तो ये तो सिर्फ एम्प्लॉयज़ के लिए है, चाहे वो गवर्नमेंट है या प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉय है, ये पब्लिक के लिए है, कोई भी PPF अकाउंट ओपन करा सकता है। तो ये ज़्यादातर केसेस में आप देखते होंगे एम्प्लॉयज़ का Provident Fund डिडक्ट होता है एट द रेट 12%। कितना कंट्रीब्यूशन इसमें जाता है, 12% का। और इसमें क्या लिमिट है, इसमें 500 रुपीज़ से लेकर 1.5 लाख तक एनुअली आप डिपॉजिट कर सकते हैं। और PPF को आप किसी भी बैंक या पोस्ट ऑफिस में ओपन करा सकते हैं। एक पर्सन का एक ही PPF अकाउंट हो सकता है। ऐसे ही EPF, EPF आपका एम्प्लॉयर ओपन करता है और एक पर्सन के लिए एक ही EPF अकाउंट होता है। EPF को रेगुलेट कौन करता है, EPFO। इसका अलग से सेपरेट ऑर्गेनाइजेशन है और ये employee Provident Fund act 1952 के थ्रू आया था और इसका ऑर्गेनाइजेशन है EPFO। PPF आया था PPF 1960 एक्ट के थ्रू।
ठीक है, इसमें एम्प्लॉयज़ को कंट्रीब्यूशन करना मैंडेटरी है। जिस पर भी, जिस भी एम्प्लॉयर पे EPF एक्ट एप्लीकेबल है उसके एम्प्लॉयज़ को पीएफ में कंट्रीब्यूट करना मैंडेटरी है। और जो PPF है ये वॉलंटरी है, ये आप अपनी मर्जी से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। अब बात करते हैं वेरी इंपॉर्टेंट, कैसे बनेंगे आप करोड़पति। इनमें मिलेगा आपको इंटरेस्ट। इसमें इंटरेस्ट का रेट रहता है एट टू नाइन परसेंट, बहुत अच्छा खासा इसमें इंटरेस्ट रेट मिलता है। इसमें होता है सेवन टू एट परसेंट। ये इंटरेस्ट रेट चेंज होते रहते हैं, गवर्नमेंट अपने आप नोटिफिकेशन के थ्रू इनके इंटरेस्ट रेट्स चेंज करती है। तो इन्हीं इंटरेस्ट रेट्स की वजह से और compounding की वजह से आपका ये पैसा आपकी रिटायरमेंट तक बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिससे मिलती है आपको Financial security. क्योंकि एक एज के बाद आपको चाहिए होती है Financial security, ताकि आप किसी पे भी डिपेंड ना हो, कोई भी पर्सन आपको अपने ऊपर डिपेंड मान के ऐसा ना करे कि आपकी देखभाल ही ना करे। तो अगर आप खुद पे डिपेंडेंट हो, आपके पास Financial security है, तो आपका जीवन अच्छे से कट सकता है। ये दोनों ही फंड्स आपको ये सिक्योरिटी देती हैं। PPF अकाउंट के अंदर आप पंद्रह साल तक आपको मिनिमम एक पैसा जमा कराना होता है। ये इसमें होता है कि आप जब तक आपकी जॉब है तब तक आप इसमें पैसा जमा कराएंगे। अब कई बार क्या होता है कि एम्प्लॉयज़ जॉब को स्विच कर लेते हैं। मान लीजिए अभी टाटा में काम कर रहे थे, अब रिलायंस से ऑफर आ गया, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि आपका ये पीएफ अकाउंट बंद बंद करना पड़ेगा आपको। आपका टाटा में था अभी पीएफ अकाउंट, वहाँ पे आप कंट्रीब्यूट कर रहे थे, अब आप रिलायंस में आ गए हो तो रिलायंस कर लेंगे अब वहाँ पे कंट्रीब्यूट, पर आपका एक ही पीएफ अकाउंट वहाँ पे ट्रांसफ़र हो सकता है। ठीक है, क्लियर है आपको? ये बहुत अच्छा रूल है कि आप एम्प्लॉई है और जॉब स्विच करना चाहते हैं तो EPF अकाउंट में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आती। इसमें मिनिमम आपको पंद्रह साल तक कंट्रीब्यूशन करना पड़ता है और आप चाहें तो ज़्यादा ईयर्स के लिए भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और जितना ज़्यादा कंट्रीब्यूशन करते रहेंगे उतना ही अमाउंट आपका बढ़ के करोड़ों में आपको ये रकम मिल सकती है, क्योंकि अच्छा खासा इंटरेस्ट मिलता है तो इंटरेस्ट भी कंपाउंड हो जाता है। मैं अभी आपको कैलकुलेटर से भी दिखाऊंगी कितना आपको यहाँ पर इंटरेस्ट मिल सकता है। तो कुछ और बातें करने के लिए मैं आपको ले आई हूँ हमारे आर्टिकल पर। इसकी एलिजिबिलिटी है अवेलेबल टू सैलरीड एम्प्लॉयज़, ये है सभी के लिए, open to all resident individual. तो ये जो PPF अकाउंट है वो रेजिडेंट इंडिविजुअल्स के लिए, एनआरआईज के लिए नहीं है। अगर कोई पर्सन अभी रेजिडेंट है, उसने PPF अकाउंट ओपन करा लिया और बाद में वो एनआरआई हो गया, तो फिर उन्हें अपना ये PPF अकाउंट क्लोज करना पड़ेगा। यहाँ पे कंट्रीब्यूशन हमने बता दिया ट्वेल्व परसेंट ऑफ सैलरी। यहाँ पे फाइव हंड्रेड से लेकर वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक आप ईयरली कंट्रीब्यूट कर सकते हैं PPF में। मैक्सिमम लिमिट वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है और जब भी आपके पास फंड्स अवेलेबल हो आप उसी महीने में कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं। ऐसा नहीं कि डेढ़ लाख पूरा का पूरा एक साथ जमा कराना है।
इंटरेस्ट वेरी करता है, मैंने आपको बता दिया। और ये दोनों ही फंड ट्रिपल ई कैटेगरी में है, एग्जाम्प्ट, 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 यानी जब आप इनमें कंट्रीब्यूट करते हो वो भी एग्जाम्प्ट है, जो इस पे इंटरेस्ट मिलता है वो भी एग्जाम्प्ट है, और जो आपको इसका मेच्योरिटी पे पैसा मिलता है वो भी एग्जाम्प्ट है। मैं दिखाती हूँ आपको एग्जाम्प्ट इनकम आप ITR में कैसे दिखाते हैं। तो देखिए ये है income tax return, इसमें होता है एक शेड्यूल एग्जाम्प्ट इनकम का। इस शेड्यूल के अंदर आपको नेचर ऑफ इनकम में सिलेक्ट कैटेगरी की ऑप्शन मिलती है। यहाँ पे आपके दिए होते हैं statutory provident fund, recognise provident fund received. तो आपके Provident Fund का मिला हुआ पैसा एग्जाम्प्ट कैटेगरी में है, इस पर कोई भी Tax नहीं लगता, इसीलिए भी पर्सन इन्हें बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। Now lock in period until the retirement और जॉब चेंज, इसका लॉक इन पीरियड है EPF का, जब तक आप जॉब करते रहे, जब तक रिटायर नहीं हो जाते, और इसका है 15 years, extendable in blocks of 5 years, और ये एक्सटेंडेबल है 5 साल के ब्लॉक्स में, यानी जितना ज़्यादा ईयर्स आप कंट्रीब्यूट करोगे उतना ही ज़्यादा पैसा आपको मिलेगा। ये इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है। विड्रॉल, EPF की पार्शियल विड्रॉल आप कर सकते हो, पर कुछ स्पेसिफिक पर्पस के लिए, और इसकी भी पार्शियल विड्रॉल अलाउड है after seventh year subject to the condition. तो जो ऐसी सिचुएशन है जिनमें आपको फंड चाहिए, इमरजेंसी कोई सिचुएशन है, मैरिज है, कुछ इस तरह की सिचुएशंस में ही आप विड्रॉल कर सकते हैं दोनों ही केसेस में। लोन की फैसिलिटी अवेलेबल है अगेंस्ट द EPF balance, इसके केस में नहीं है। लिमिट एक पर्सन एक ही अकाउंट ओपन करा सकता है। और पर्पस क्या है इसका, retirement saving and social security, इसका है long term wealth accumulation and tax saving plus security तो है, क्योंकि गवर्नमेंट के फंड्स हैं, आपका पैसा बिल्कुल सुरक्षित है। अब मैंने यहीं पे आर्टिकल में ही PPF Calculator का लिंक दिया है, आप इस पर क्लिक कर लें। क्लिक करते ही आपके सामने ये कैलकुलेटर आ जाएगा। आपको सबसे पहले सिलेक्ट करनी है फ्रीक्वेंसी, पैसा कैसे डालना चाहेंगे। मान लीजिए मैं ईयरली डालना चाहूँगी, एंटर करें इंस्टॉलमेंट का अमाउंट, और यहाँ लिखा भी है मैक्सिमम डिपॉजिट है 1,50,000 का, और टर्म और रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी राइट now चल रहा है 7.1, तो ये अपने आप आ रहा है इस कैलकुलेटर में टर्म और रेट ऑफ इंटरेस्ट। ठीक है, आप यहाँ से इसे रीसेट भी कर सकते हैं। तो मैं 1,50,000 यहाँ एंटर कर लेती हूँ। एंटर करके मैं सबमिट कर रही हूँ, तो यहाँ पे मुझे दिखा दिया इसने कि आपका टोटल डिपॉजिट अमाउंट होगा 15 साल में 20,50,000 PPF अकाउंट में। उसके अगेंस्ट आपको अगर यही इंटरेस्ट रेट रहा 7% इंटरेस्ट रेट पर 18,18,000 के करीब का इंटरेस्ट मिलेगा, और ये दोनों टोटल होके आएंगे 40,68,209। ये 15 साल की इन्वेस्टमेंट है और अभी तो रेट ऑफ इंटरेस्ट इस पर कम चल रहा है 7%, पहले 8% से भी ज़्यादा का इंटरेस्ट था, हो सकता है फ्यूचर में फिर से बढ़ जाए, तो इंटरेस्ट तो वेरी होता रहता है। देखिए 22 लाख से आपके अमाउंट हो गया सीधे अप्रॉक्सीमेट 41 लाख 15 सालों में। और जितना इसका टेन्योर बढ़ाते जाएंगे, क्योंकि 5 इयर्स के ब्लॉक में आप इसको प्लस कर सकते हैं, मान लीजिए आप 25 साल इन्वेस्ट करेंगे तो ये पैसा अप्रॉक्सीमेट 1 करोड़ के करीब चला जाएगा। 35 साल इन्वेस्ट करेंगे तो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि compounding का भी आपको बेनिफिट मिलता है इंटरेस्ट के। और साथ ही फिर ये सारा पैसा एग्जाम्प्ट है, ये भी एग्जाम्प्ट है, डिपॉजिट कराया जो वो भी एग्जाम्प्ट है, और जो विड्रॉल पे मिलेगा वो भी एग्जाम्प्ट है। ठीक है, तो कैसे आपके EPF एंड PPF आपको करोड़पति बना सकते हैं, आप समझ सकते हैं compounding की वजह से। करेंगे GPF versus VPF. अब जैसे मैंने आपको बताया कि EPF में लिमिट है पैसा डालने की एट द रेट 12%, ठीक है, पर कुछ एम्प्लॉयज़ चाहते हैं कि हम 12% नहीं, हम अपनी सैलरी का मेजर पोर्शन पीएफ में डालना चाहते हैं, तो उनको ये ऑप्शन देता है GPF. किसको देता है GPF ये ऑप्शन? जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ है। ये गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए GPF और प्राइवेट एम्प्लॉयज़ के लिए VPF. ये है general provident fund, voluntary provident fund. तो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को अगर 12% से ज़्यादा पैसा डालना होता है तो वो, तो वो GPF के थ्रू ज़्यादा पैसा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, और प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉयज़ को अगर ज़्यादा पैसा कंट्रीब्यूट करना है तो वो VPF voluntary provident fund के थ्रू अपना पैसा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। जितना ज़्यादा पैसा Provident Fund में डालेंगे, ऑफकोर्स इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होने की वजह से अच्छा खासा अमाउंट अर्न कर सकता है पर्सन, और जब उनकी एक एज आएगी रिटायरमेंट की तो उस एज पर उसको करोड़ों रुपया मिल सकता है अपने Provident Fund अकाउंट के गुल्लक से। तो ये है आपकी एक गुल्लक जो बनाई है गवर्नमेंट ने, और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छा खासा इंटरेस्ट होने की वजह से और साथ ही एग्जाम्पशन मिलने की वजह से, यानी tax free होने की वजह से भी बहुत सारे पर्सन इसे पसंद करते हैं। और फिर अगर आपको हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट चाहिए तो फिर तो आपके लिए स्टॉक मार्केट है ही, या फिर आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, बट उनसे मिली हुई इनकम आपकी tax free नहीं होती है। इसीलिए अपने फंड्स को डाइवर्सिफाइड भी कर सकते हैं आप। अपनी कुछ पूंजी ऐसे फंड्स में डाली जो बिल्कुल एग्जाम्प्ट है, ठीक है, कुछ पैसा स्टॉक मार्केट में लगाया, कुछ प्रॉपर्टी में लगाया, तो हमेशा अपने फंड का जो investment है, आपकी जो investment है उसे डाइवर्सिफाइड रखना चाहिए। ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है। इसी तरह की और वीडियोस चैनल पे आती रहती हैं। वीडियो के नीचे भी सब्सक्राइब का बटन है, या CA Guru ji चैनल पे आए, सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है। अब मैं आपको फिर से ले आई हूँ C A Guru ji classes dot com पे, क्योंकि यहाँ पे हमारे courses एक्टिव हैं। आप अगर एडवांस लर्निंग में इंटरेस्टेड हैं, जैसे आपको ट्रेडमार्क सीखना है, Income Tax ITR या TDS, gst सीखना है, ऑटोमेशन ऑफ बैलेंस शीट सीखना है, TDS या TCS सीखना है, सिर्फ accounting with Tally Prime, company registration and reconciliation, तो हमारे courses अवेलेबल हैं। अब आपको courses एक इस थंबनेल के दिख रहे हैं और एक इस थंबनेल के, इनमें वैलिडिटी का डिफरेंस है। ये लाइफ टाइम वैलिडिटी courses है, ये लिमिटेड वैलिडिटी courses है। तो जिस भी कोर्स में आप इंटरेस्टेड हैं आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करके आप उसका कोर्स करिकुलम रीड करें, शो मोर करके, और देखिए कि क्या ये आपकी नीड को सेटिस्फाई कर रहा है। देन ऐड टू कार्ट कर लें, और ऐड टू कार्ट करने के बाद जब आप बाय कर लेंगे तो यहाँ पे आपका लॉगिन क्रिएट हो जाएगा। लॉगिन करने पर आपका डैशबोर्ड आएगा और डैशबोर्ड में ही आपके कोर्स एक्टिव हो जाएंगे। हमारे courses का बेनिफिट बहुत सारे पर्सनस ऑलरेडी ले रहे हैं और उससे अच्छा खासा अर्न कर रहे हैं। तो आप भी इनका बेनिफिट लें और, और भी पर्सनस को अवेयर करें। Thank you so much.